अगर गाय हमारी माता है तो उसके अत्यारों को फासी कोई और क्यों देगा भाई यह क्या हीज़ों यसी बाते हैं अगर गाय माता है तो भई बदला खुद लो और गाय की अत्या उस दिन बंद हो जाएगी जिस दिन आप जिन लोग जो लोग गाय को खाते हैं उन्हें खाना सुरू करतो, उसके बाद गौहत यहाओगी नहींुगे। जो हमारी मा का दुस्मन है, वो हमारा दुस्मन हुआ कै कै नहीं हुआ? अगर वो अमारा दुस्मन है, उसका बद कोन करेगा limited ह्यूनुका क्यों हराम है और जबिया क्यों हलाल है? पहले एक चुटकुला पेश करूँगा आपके सामने जवाब देने के पहले कि एक मुसल्मान भाई और एक सीख भाई के दर्मियान यही चल जाता गुफतगू वो सीख कह रहाता कि आप मुसल्मान बेदर्द लोग है जालिम लोग है जब आप जानवर को मारते तरपा तरपा के मारते मारन ने कहा है तो जड़के से मारो जानवर फिनिश खताम आप लोग बेदर्द लोग है जालिम लोग है अब आप मुसल्मान भाई तो जवाब सुजा ने तो उसने कहा कि हम मुसल्मान जब वार करते हैं मर्द के बच्चे आगे दे वार करते हैं आप सीख लोग बुजदी ले पीछे दे वार करते हैं जैसा मैंने का ये चुटकुला है ये सई जवाब नहीं है ये चुटकुला था इंगलिश में कहते जिस जोख चुटगुला था, यह सई जवाब नहीं है सई जवाब यह है कि इस्वाम में हम जबिया करते हैं जबिया के लिए भूस से शरायत है कि छूरी जी से जबिया कर रहे हैं वो तेज होना चाहिए, जल्दी कीजे एक जानवर के सामने दुसरे का जबिया नहीं करना चाहिए, वो इससे शरायत है और में शरत यह है अब जबिया करते है तो इस घर्दन के विंड पाइप विंड पाइप सास की नली को काटने का और वेसल्स अब दे नेक यह जितने भी वेसल्स है आर्ट्री अन वेन्स उसको काटना चाहिए लेकिन स्पाइनल कॉड रीड की हड़ी मेरे उर्दू जब जब अब यह विंड पाइप काटते हैं और वेसल्स अब दे नेक काटते हैं तो स्पाइनल कॉड डैमिज नहीं होती जब स्पाइनल कॉड डैमिज होती है जटका देते हैं तो spinal cord damage हो जाती उससे जो nerve जा रही है दिल को, heart को, कल्ब के तरफ वो damage हो सकती है और आपका दिल एक आग रुख सकता है तो सारा खून आप में जमा हो जाएंगा जब हम जबिया करते हैं फिर wind pipe काटते हैं और बाकी के vessels, vessels, veins and arteries काटते हैं तो उसके अंदर दिल heart pump कर रहा है blood को क्योंकि दिमाग अभी तक जिन्दा है और ये heart pump करता है, जब heart pump करता है blood को, तो अहम्दो लिल्ला ज्यादा से ज्यादा खून बान निकल जाता है तो हम जबिया करते हैं खून बान निकालने के लिए और आज की science कहती है कि खून में भोस से जरासिम होते हैं खून is a very good media for germs and bacteria, ये खून एक ऐसा माहौल पैदा करता है जिसमें अपने आप जरासिम और germs और बाक्टिरिया पैदा होते, तो हम ये खून को जब भान निकालते हैं जानवर के जिसम में से, क्योंकि हम medically hygienic लोग हैं, अच्छे लोग हैं, साफ लोग हैं, तो कि जितने ज जरासिम भी भान निकल जाते हैं, तो हमें बिमारी कम हुई ही, उसके अलावा आज साइंस ये भी कहती है, कि जबिया किया हुआ गोश, जड़के के गोश से ज़्यादा फ्रेश होता है, ज़्यादा वक्त के लिए ताजा रहता है, और जो लोग ये कहते हैं, कि जब हम काटते हैं, तो जो खून वो नर्फ पे जा रहा है, उस दिमाग की तरफ जा रहा है, जिससे दर्द का एहसास होता है, वो रुख जाता है, तो उस जानवर को दर्द का एहसास होता ही नहीं, जानवर तरपता है, क्यों? क्योंके मसल्स कॉंट्रेक्ट हो रहे, मसल्स आगे पीचो होने के वज़े से वो जानवर तडपता है लेकिन दर्द के वज़े से ने क्योंके खून जिसम से भान निकल रहा है इसलिए तडपता है उसे दर्द नहीं होता लेकिन जटके में जटका देते हैं या स्टनिंग कहते हैं स्टनिंग उससे अक्सर जानवर चार-पांच गंटे बाद मरता है और दर्द के जरी मरता है इसलिए हम मुसल्मान हम जानवर की भी कदर करते है क्योंकि अल्ला अल्ला फर्माते है कुछ जानवर हम खा सकते हैं इसलिए खाते हैं लेकिन अल्ला के नाम से उसे काटते हैं और जब हम उनके जबा करते हैं उन्हें दर्द नहीं देते है इसलिए हमारे लिए जबिया हलाल है और जटका हराम है